नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत सभी दर्शक मित्रों का MUDDE KI BAAT में। दर्शकों, आप जानते हैं कि MUDDE KI BAAT का मूल विषय है कोई ऐसा सामयिक मुद्दा चुनना जिसके कारण हम लोग सब बहुत ज़्यादा विचार में हैं और उस मुद्दे को ढूंढकर उस पर चर्चा करके उसका समाधान ढूंढना। आज के कार्यक्रम का विषय है निसंतानता रूपी समस्या और उसका समाधान। हम इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे और उसके लिए हमने विशेषज्ञ के रूप में जिन्हें आमंत्रित किया है, सबसे पहले मेरे साथ उनका स्वागत कीजिए। स्वागत है Dr NAMITA KOTIYA का। नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, आपकी जानकारी के लिए बताएँ कि Dr NAMITA KOTIYA एक वरिष्ठ स्त्री रोग तथा निसंतानता एवं परखनली शिशु विशेषज्ञ हैं, यानी कि टेस्ट ट्यूब बेबी विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर साहब इस क्षेत्र में लगभग पिछले 25-30 वर्षों से सक्रिय हैं। आपका बहुत लंबा अनुभव है इस क्षेत्र विशेष में। आप एक वरिष्ठ स्त्री रोग विशेषज्ञ भी हैं, उसके अलावा परामर्शदाता भी हैं, काउंसलर भी हैं, जो कि निसंतानता के विषय में समय-समय पर आने वाली समस्याओं को और उससे जूझने वाले लोगों को परामर्श देती हैं। दर्शकों, एक परिवार समाज की सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण इकाई है, लेकिन परिवार पूर्ण कब होता है? परिवार पूर्ण होता है जब उसमें बुजुर्गों की दुआएँ होती हैं और बच्चों की किलकारियाँ होती हैं। पिछले कुछ समय में ये देखा जा रहा है कि बच्चों की किलकारियाँ जो हैं वो मध्यम पड़ने लगी हैं। वो क्यों मध्यम पड़ने लगी हैं? क्या ये वाकई एक समस्या है और है तो कितनी विकराल है? इन्हीं सब मुद्दों पर तफसील से चर्चा करने के लिए हमने आमंत्रित किया है Dr NAMITA को। हम नमिता जी से बात करेंगे और विस्तार से जानेंगे निसंतानता की समस्या, उसके कारण और उसके निवारण के बारे में। डॉक्टर साहब, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कार्यक्रम का विषय आपको मालूम ही है। डॉक्टर साहब, आपसे इससे पहले कि हम विस्तार से चर्चा शुरू करें, ये जानना चाहेंगे कि क्या निसंतानता वाकई एक समस्या है या इसे सिर्फ एक हवा बनाकर रखा है, और यदि ये समस्या है तो इसके प्रमुख कारण क्या है?
देखिए, ये बिल्कुल इस जो ये जो युग में अपन हैं, इस तेज़ी के समय में ये एक बढ़ती हुई समस्या है।
जी। अच्छा।
आज से 15-16 साल पहले इसका जो प्रेवलेंस था सिर्फ 5 से 7-8 परसेंट था, अब ये 20 से 22 परसेंट तक चला गया है।
अच्छा।
और इसमें जो बहुत से कारण हैं, और कुछ कारण पत्नी से रिलेटेड हैं, कुछ कारण पति जिम्मेदार हैं, कुछ दोनों में समस्या है, थोड़ी पत्नी में, थोड़ी पति में।
जी। हम्म, हम्म।
और 30 परसेंट लोगों में अब ये हो गया है अनएक्सप्लेन्ड, मतलब दोनों पति पत्नी नॉर्मल हैं मगर तो भी बच्चा नहीं हो पा रहा है।
जी। अच्छा।
तो अब ये भी एक तरह से एक लाइफस्टाइल प्रॉब्लम हो गई है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो अगर अपन पत्नी के कारण समझें तो उसमें एक तो पीसीओएस एक बहुत बड़ा कारण है, पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, जिसमें स्वतः अंडे नहीं बनते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो जब अंडे ही नहीं बनेंगे तो फिर प्रेगनेंसी या बच्चा होना संभव नहीं हो पाता है।
जी।
उनको डॉक्टर या एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है जो ऐसी दवाइयाँ दें जिससे अंडे बने। दूसरा कारण होता है यदि ट्यूब्स ब्लॉक्ड हो, दोनों ट्यूब्स ब्लॉक्ड होती हैं तो भी बच्चा नहीं लग पाता है।
हम्म।
और अगर एक ट्यूब ब्लॉक होती है तो इसमें यह है कि एक महीना राइट साइड में अंडा बनता है, एक महीना लेफ्ट साइड में।
हम्म हम्म।
तो यदि मतलब एक साइड की ट्यूब ब्लॉक्ड होती है तो फिर आपके पास छः महीने ही हैं जिसमें कि आपको प्रेगनेंसी होने संभव हो पाता है।
हम्म। जी।
फिर एक एंडोमेट्रियोसिस है, ये भी एक बहुत कारण है।
हम्म। जी।
और इसके अंदर जो होता है, इसके अंदर जो एनवायरनमेंट होता है अंदर, उसमें अंडा और शुक्राणु जो होते हैं पति के, वो नहीं मिल पाते हैं।
जी। हम्म।
तो ये कुछ समस्याएं हैं जो लेडीज़ में होती हैं जिसकी वजह से नहीं होता है।
जी। जी।
पति में जो समस्या है वो है या तो नील शुक्राणु होना, उसका भी इलाज है, या फिर शुक्राणु में कमी होना, और एक वेरिकोसील करके होती है समस्या, उसमें भी शुक्राणु पे प्रभाव पड़ता है, इसका भी ट्रीटमेंट है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी।
और और जैसे मैंने बताया कि कुछ प्रॉब्लम जैसे पति में है, जैसे मान लो उनके बॉर्डर लाइन शुक्राणु कम है, हल्के से कम है या गति कम है, और उधर पत्नी के अंडे नहीं बन रहे, तो ये दोनों का कारण हो जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
और अब ये तीस परसेंट जो हो गया ये अनएक्सप्लेन्ड है।
अच्छा।
इसमें ये लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा रोल है। एक तो आजकल लेट शादियां हो रही हैं, फिर उसके करियर की वजह से, अपनी पढ़ाई की वजह से।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
और दूसरा ये है कि शादी होते इमीडिएटली कोई बच्चा अपना चाहता नहीं है, उसमें एक दो तीन साल निकाल देते हैं, फिर एज बढ़ने लग जाती है।
हम्म जी।
और ये चीज़ हमें समझनी चाहिए कि जो वेस्टर्न और यूरोपियन लेडीज़ हैं उनके अंदर जो प्रजनन शक्ति होती है और जो लास्ट में जैसे जैसे एज बढ़ती है, जिसे अपन मीनोपॉज कहते हैं, वो जो स्पैन है वो थोड़ा ज़्यादा है, वो पचास पचपन तक का है।
जी। हम्म हम्म जी। अच्छा। जी।
मगर एशियन वुमेन्स, जिसमें अपना हिंदुस्तान भी आता है, उसमें वो 45 तक ही है, 45 साल तक ही है।
जी। जी।
तो यदि कोई लेडी अगर देखिए आजकल सभी हैं, सब लड़कियां अपने पढ़ती हैं, अपने जॉब में रहती हैं, सेल्फ डिपेंडेंट होती हैं, और वो फिर शादी करते हैं अट्ठाईस उनतीस तीस में, फिर उसके बाद तीन चार साल बच्चा नहीं चाहते हैं, तो जो समय है प्रजनन का वो कम हो गया, वो अब जस्ट आठ से दस साल हो गया।
जी। हम्म। जी जी जी।
तो ये चीज़ हमें समझना मूल रूप से बहुत ज़रूरी है। हर चीज़ अपनी जगह ज़रूरी है, पढ़ाई भी ज़रूरी है, नौकरी भी ज़रूरी है, मगर अगर अपन को प्रेगनेंसी करनी है, मैरिज शादी करनी है, तो ये चीज़ों को भी उतना ही महत्व देना है, कोई ना कोई बीच का रास्ता निकालना है।
हम्म। जी। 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 जैसा कि आपने बताया डॉक्टर साहब कि एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब ने बताई। दर्शकों ये याद रखिए कि ये पूरी तरह से प्राकृतिक है, इसमें किसी का कहीं कोई दोष नहीं है कि अगर हम पश्चिमी देशों की महिलाओं से हमारे भारतवर्ष की महिलाओं को कंपेयर करते हैं, उनका तुलना करते हैं, तो यहाँ 45 वर्ष, डॉक्टर साहब आपके कहने का मतलब यही है कि एक भारतीय महिला सामान्य तौर पर 45 वर्ष की आयु के बाद प्रजनन क्षमता खो बैठती है, वो सामान्य तौर पर मां नहीं बन सकती है।
जी। जी जी।
तो दर्शकों, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, बहुत सारे कारण गिनाए, देर से शादियां होना और करियर वगैरह, तो उसके चलते ये जो समय उचित और उतना समय जिसमें वे माँ बनने का सुख प्राप्त कर सकती हैं वो बहुत कम रह जाता है। और डॉक्टर साहब ने एक बहुत ही साधारण शब्दों में आपको समझाया है कि हर चीज़ का एक अपना समय होता है, करियर का भी समय है, और यदि आप परिवार चाहते हैं, परिवार में पूर्णता चाहते हैं, तो संतान की उत्पत्ति, संतान के बारे में समय से सोचें। डॉक्टर साहब, आपने जो पहले प्रश्न के उत्तर में प्रमुख कारण गिनाए, एक बार मैं वापस वहां जाना चाहूंगा और आपसे ये निवेदन करूंगा कि जो विभिन्न समस्याएं आपने बताई, जैसे आपने बताया कि महिलाओं में अंडे नहीं बनते हैं या ट्यूब्स ब्लॉक हैं या पुरुषों में शुक्राणुओं की कमी है, डॉक्टर साहब ये किन कारणों से है?
हम्म।
क्या ये नेचुरल रीजंस हैं, क्या ये प्राकृतिक कारण है, या इसमें जो व्यक्ति है, पुरुष है, स्त्री है, उसकी भी कहीं कोई अपना रोल होता है जिससे वो उसको बेहतर कर सकता है?
जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया ये। इसमें एक तो ये होता है कि कोई डिजीज़ हो गई है, कोई बीमारी हो गई है, है ना, वो जैसे पॉलीसिस्टिक ओवरी है, वो है उनके पैदाइशी है, पर उसका निवारण है, कोई जानलेवा नहीं है, कुछ भी नहीं है।
जी। हम्म। अच्छा। अच्छा।
इसके अंदर जैसे मैं पीसीओ इसलिए स्ट्रेस कर रही हूँ इतना ज़्यादा क्योंकि आजकल ये एक पेंडेमिक घोषित हो गया है एक्चुअली, महामारी के रूप में है, और जिसके प्रति किसी का ध्यान नहीं है।
अच्छा, महामारी के रूप में है। जी।
क्योंकि अपने जो हिंदुस्तान खासकर राजस्थान में होता है, यदि कोई भी लड़की के माहवारी अनियमित हो तो ज़्यादातर यही कहा जाता है शादी हो जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा, वही सबसे पहली गलती है।
हम्म।
यदि इनकी माहवारी अनियमित है तो फिर डॉक्टर से संपर्क करें जिससे जल्दी इसका ट्रीटमेंट हो।
जी। जी।
ऐसी ही कोई बच्ची हो जो कहती है मेरे माहवारी के टाइम इतना दर्द हो रहा है, उल्टियाँ हो रही हैं, वो स्कूल से छुट्टी ले रही है, तो भी उसको दिखाया नहीं जाता है, फिर बाद में पता चलता है उसके एंडोमेट्रियोसिस है।
जी। जी। अच्छा, ये कोई बीमारी है?
ये इसके अंदर जो होता है एक खून की गांठें बनने लग जाती हैं, तो वो फिर क्या है कि प्रजनन शक्ति में थोड़ा सा परेशान करती है।
अच्छा। जी।
तो ये इस तरह की समस्याएं हैं।
हम्म।
तो ये तो इनका तो चलो ट्रीटमेंट हो जाएगा, पर जैसे आपने बोला लाइफस्टाइल अपना जो है उसके अंदर आजकल का जो बच्चे लोग हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, वो रात में तो जागते हैं और दिन में सोते हैं।
जी। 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 सोते हैं।
तो एक कुदरत ने एक नियम बनाए हैं जिसे अपन बायोलॉजिकल क्लॉक कहते हैं।
हाँ। जी जी।
उसमें कुछ ऐसे हॉर्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं जिसमें मेलाटोनिन हार्मोन है, वो रात को एक्टिव होता है और उस दौरान हमको सोने को कहता है, मगर हम उसके विपरीत जाते हैं, तो उसी से सारी प्रॉब्लम शुरू होती हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
उसमें आपका नाश्ते का पता नहीं है, दोपहर के खाने का कोई समय नहीं है, और फिर आजकल कोविड की वजह से और ज़्यादा ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो गई है, तो हर किसी का स्क्रीन टाइम बढ़ गया है।
हम्म। जी। हाँ। जी। बहुत ज़्यादा है। जी जी जी।
उसके अलावा जो ये सेवन है आजकल सिगरेट का, स्मोकिंग, मदिरा का, और ये आजकल लगभग बराबर सही है, लड़कियां भी करती हैं, लड़के भी करते हैं।
जी मदिरा खान हाँ हाँ। हाँ। जी, लड़के भी करते हैं।
जैसे मैंने कहा ये समय के साथ जो चीज़ें हो रही हैं, तो इन सब चीज़ों की वजह से भी निसंतानता कारण, वो कारण बन सकता है।
बन सकता है जी। डॉक्टर साहब, आपने ये जो तकलीफ़ें बताई, जैसे जो आपने कहा कि बच्चियों में बचपन से तकलीफ हो सकती है या लाइफस्टाइल की वजह से, जो हमारी जीवन शैली है उसकी वजह से परेशानी है, तो क्या इनका इलाज संभव है?
हम्म।
और क्या कम उम्र में अगर इनको पकड़ में आती हैं तो इनका इलाज संभव है, और अगर है तो वो किस तरीके से होता है?
इन सब चीज़ों का इलाज संभव है।
जी।
इसमें हम मतलब माता पिता को भी एकदम सचेत रहना चाहिए।
जी।
और आजकल बच्चे तो होते ही हैं, हमारे पास कई पेशेंट्स आते हैं जिसमें लड़कियां खुद अपने पेरेंट्स को लेकर आती हैं कि मुझे दिखाओ डॉक्टर मैम को, किसी को दिखाओ, मैंने नेट पे देखा है, ऑनलाइन देखा है, ये कोई प्रॉब्लम हो सकती है मुझे।
जी। हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ।
तो ये एक बहुत अच्छी एक चीज़ है जो अवेयरनेस की है, पर इसमें सचेत होना ज़रूरी है।
जी। जी।
जैसे कि मैंने कहा कि अगर अपने को शादी से पहले ही ये चीज़ें पकड़ में आ गई हैं, जैसे कि ये अनियमित माहवारी है, एंडोमेट्रियोसिस है, ये सब चीज़ें पकड़ में आ जाती हैं, या जैसे वजन कम हो रहा है, बढ़ नहीं रहा है, भूख नहीं लग रही है, तो ये सब चीज़ें हैं, ये कोई इन्फेक्शन की तरफ भी अपने को दिखाती हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। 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 हम्म हम्म। जी। जी।
और आज भी अपनी डेट में हिंदुस्तान में टीबी का इन्फेक्शन बहुत कॉमन है, ट्यूबरकुलोसिस इन्फेक्शन कॉमन है, जो कि अपने इनके बच्चियों के यूट्रस में हो सकता है और वो आगे चल के इनकी ट्यूब्स या नसों को बंद कर सकता है।
अच्छा। जी। ओ। हम्म।
तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसके प्रति माता-पिता को सचेत होना और तुरंत डॉक्टर से कांटेक्ट करना है।
जी। एक और अच्छी बात जो है दर्शकों, जो आपको ध्यान रखनी है कि जिस प्रकार की समस्याएं डॉक्टर साहब ने यहाँ बताई हैं, आजकल डॉक्टर साहब सब तरीके का इलाज सरकार द्वारा मुफ्त में पूरी तरह से उपलब्ध है। कहीं किसी तरीके की कोई आर्थिक परेशानी, कोई गरीब से गरीब आदमी भी है, चाहे शहर में हो गांव में हो, उसको इस तरीके का इलाज पूरी तरह से मुफ्त मिल जाता है। तो एक किसी ज़माने में कारण हुआ करता था आर्थिक परेशानी, अब वो भी नहीं है। आप लोगों को केवल इतना सा ध्यान रखना है दर्शकों कि आप सचेत रहें, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बार बार बताया है, और बच्चों की समस्याओं को या अपनी खुद की, स्त्री हो या पुरुष, आप जो भी हैं, अपनी खुद की समस्याओं को भी हल्के तौर पे नहीं लें और समय पर जो है वो डॉक्टरी परामर्श जो है वो प्राप्त करें और डॉक्टरी परामर्श की महत्ता को स्वीकारें। जी डॉक्टर साहब, ये बताइए कि निसंतानता अपने आप में एक समस्या है, उसके क्या लक्षण हैं और क्या कोई विशेष जांचें हैं, कुछ ऐसा होता है जो बहुत तकलीफ देता है जिससे लोग घबराते हैं, क्योंकि लोगों में बहुत सारा डर है इस चीज को लेकर, तो वो थोड़ा सा बताएं।
हम्म। देखिए, निसंतानता अपन तब कहते हैं यदि पति पत्नी एक साल से आपस में साथ रह रहे हैं बिना कोई गर्भ निरोधक इस्तेमाल करे हुए और तो भी बच्चा नहीं लग रहा है।
जी। जी। हाँ, तो एक वर्ष का समय हमें मान के चलना पड़ा है।
एक वर्ष का समय है और उनको ये समझना चाहिए कि किस समय साथ रहने से ज़्यादा चांस रहता है बच्चा लगने का।
जी। हम्म हम्म।
और ये जो है समय, ये माहवारी के दसवें से बीसवें दिन के बीच में होता है, जिस समय पत्नी का अंडा बनता है और उस समय यदि साथ रहें तो बच्चा लगने का सबसे ज़्यादा चांस रहता है।
जी जी। जी।
अगर ये तो सब नॉलेज, ये सब जो भी है इनको ऑनलाइन पता चल जाती है, गूगल से पता चल जाती है।
जी। हम्म।
बाकी आजकल सभी हमारी जो कोर्स की सिलेबस किताबें, वही ट्वेल्थ क्लास के बच्चों को सब कुछ समझ में आता है।
जी।
अब अगर एक साल तक ये प्रयास कर रहे हैं और फिर भी बच्चा नहीं लग रहा है तो फिर इनको फर्टिलिटी डॉक्टर को या फर्टिलिटी क्लिनिक में जाके संपर्क करना चाहिए।
जी। जी।
और उसके अंदर जो बेसिक जांचें होती हैं उसके अंदर एक तो हस्बैंड वाइफ, पति पत्नी दोनों के बेसिक ब्लड टेस्ट होते हैं, जिसमें उनका हीमोग्लोबिन लेवल कितना, अपने हिंदुस्तान में एनीमिया अभी भी बहुत ज़्यादा है, खून की कमी होना, तो वो हीमोग्लोबिन लेवल से पता चलता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, एनीमिया यानी खून की कमी। जी। हम्म हम्म।
प्लस कुछ बेसिक टेस्ट होते हैं हॉर्मोन्स के लेडीज़ में या औरतों में, जिसमें थायराइड टेस्ट होता है, टीएसएच, प्रोलैक्टिन एक हार्मोन होता है वो है, और एक अंडे बनने की क्षमता का टेस्ट होता है जिसे हम एएमएच कहते हैं, एंटी मुलेरियन हार्मोन।
जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये बेसिक जांचें तो पत्नी की होती हैं और पति की ब्लड टेस्ट के अलावा एक शुक्राणु की जांच होती है, उससे हमें मोटे तौर पे पता चल जाता है किसमें क्या प्रॉब्लम है।
जी। जी। जी।
अगर ये सब टेस्ट नॉर्मल हैं उनके और तो भी बच्चा नहीं लग रहा है एक डेढ़ या दो साल से, तो फिर हम पत्नी की ट्यूब की जांच करते हैं।
अच्छा।
तो ट्यूब की जांच के भी टेस्ट होते हैं और उससे फिर पता चल जाता है कि भाई अगर ट्यूब में खराबी है तो उसका अलग इलाज है, अगर वो भी नॉर्मल है तो फिर अब उनको फ्री नहीं छोड़ते हम, क्योंकि वो एक डेढ़ साल से पहले से ही ट्राई कर रहे हैं, तो फिर हम उनको दवाइयाँ देते हैं।
जी। जी। हम्म। जी। अच्छा। डॉक्टर साहब, ये जो समस्या है निसंतानता, आप स्वयं एक आईवीएफ एक्सपर्ट है, परखनली शिशु विशेषज्ञ हैं आपने जैसा बताया। तो डॉक्टर साहब पहले तो ये बताइए कि ये तकनीक क्या है, और दूसरा ये बताइए कि आपके पास आने वाले जो दंपत्ति हैं, कपल्स हैं, उनको निसंतानता की समस्या का समाधान आप कैसे देती हैं?
देखिए, इसके अंदर बहुत सी चीज़ों पे निर्भर करता है।
जी।
इसमें मोटे तौर पे देखें तो तीन तरह के ट्रीटमेंट होते हैं।
जी।
पहला ट्रीटमेंट तो होता है दवाइयों से और कुछ इंजेक्शन देते हैं और पति पत्नी स्वाभाविक रूप से ट्राई करते हैं और बच्चा लग जाता है।
जी। जी।
और दूसरा ट्रीटमेंट होता है आईयूआई, इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन जिसे कहते हैं, या कृत्रिम गर्भाधान।
जी।
वो तब करते हैं जब पत्नी की एक ट्यूब ब्लॉक्ड होती है या फिर उनके ये पॉलीसिस्टिक ओवरीज की समस्या होती है, अंडे जो बनने की समस्या होती है, या फिर पति के शुक्राणु में कमी होती है।
हम्म हम्म। जी। जी।
क्योंकि आईयूआई में हम ऐसे आ, मीडिया से या ऐसे तत्व से शुक्राणु वॉश करते हैं और फिर पत्नी के इंसेमिनेट करते हैं बच्चेदानी में, जिससे कि शुक्राणु की क्वालिटी बढ़ जाए।
हम्म हम्म। हम्म जी। अच्छा।
और लास्ट जो प्रोसेस होता है वो है परखनली शिशु या टेस्ट ट्यूब बेबी, जैसे कि आम जनता इसको समझती है।
हम्म।
अब ये कौन सा ट्रीटमेंट किसके ऊपर करना है, इसके भी कई क्राइटेरिया हैं।
हाँ।
सबसे पहला एज, उम्र बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
जी।
यदि पत्नी की उम्र 35 के आसपास है और उनके, जैसे मैंने बोला, हार्मोन टेस्ट से पता चला अंडे बनने की क्षमता कम है, तो उनको अपने को एग्रेसिव ट्रीटमेंट देना पड़ेगा।
जी।
उसमें आईयूआई आ गया या टेस्ट ट्यूब बेबी आ गया।
हम्म हम्म। अच्छा।
और यदि किसी के बिल्कुल ही नील शुक्राणु हैं पति के, तो उसके अंदर भी हमको एग्रेसिव ट्रीटमेंट करना पड़ता है। नहीं तो कोई नॉर्मल पेशेंट है जिसके सब कुछ नॉर्मल है और वो स्वाभाविक रूप से ट्राई कर रहे हैं डेढ़ दो साल से, तो पहले तो हम तीन से चार महीने दवाइयों का ट्रीटमेंट देते हैं।
जी जी।
उससे नहीं होता है तो फिर आईयूआई करते हैं। आईयूआई के भी हम तीन से चार साइकिल ही देते हैं और उसके बाद फिर टेस्ट ट्यूब बेबी करते हैं।
जी। जी। तो डॉक्टर साहब, ये बहुत एक सुलझी हुई प्रक्रिया है। इसमें कहीं किसी को, जैसा कि आपकी बातों से लग रहा है, कहीं किसी को कोई घबराने की या परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
नहीं,
डॉक्टर साहब, इससे पहले कि मैं परखनली और आईवीएफ ट्रीटमेंट के बारे में आपसे बात करूं, बीच में एक सवाल पूछ रहा हूं। जो इस तकनीक से गर्भाधान होता है और बच्चे की संतान की प्राप्ति होती है, उसको लेकर अनफॉर्चुनेटली हमारे समाज में भ्रांतियां, भ्रम बहुत है। बहुत तरीके की बातें होती हैं कि बच्चे सामान्य नहीं होते हैं, पुरुषों में कमी आ जाती है, स्त्रियों के लिए जीवन मुश्किल हो जाता है। तो ये इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
इसमें देखिए, सबसे पहले तो मैं वो एग्जाम्पल दूंगी जो फर्स्ट परखनली शिशु बेबी हुई थी, लुई ब्राउन।
जी, आज से कितनी पुरानी बात है ये?
उस बहुत कई साल हो गए इस चीज़ को, चालीस साल हो गए और उनके खुद के स्वस्थ दो बच्चे हो गए हैं।
जी, चालीस साल हो गए।
तो ये एक सबसे बड़ी चीज़ है।
ये अपने आप में एक उदाहरण है कि ऐसा कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल नहीं, उतना ही इंसिडेंस है इन बच्चों में एबनॉर्मेलिटी का जितना कि नेचुरल रूप से है, स्वाभाविक रूप से है।
जी। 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 हम्म।
और आजकल हमारे पास सारे टेस्ट उपलब्ध हैं।
जी।
यदि लेडी प्रेग्नेंट होती, चाहे वो टेस्ट ट्यूब बेबी से हो या नेचुरल हो, स्वाभाविक रूप से हो, उनके भी सारे ही प्रेग्नेंट लेडीज़ के हर स्टेज पे टेस्ट होते हैं। उसमें डबल मार्कर्स होते हैं, एडवांस्ड सोनोग्राफीज होती हैं, वो सभी पेशेंट्स में करते हैं।
हम्म।
तो यदि वो चीज़ ऐसी कुछ होती है तो वो पकड़ में आ जाती है और वो दोनों ही केसेस में सामान्य है।
जी।
ऐसा नहीं है कि परख नली वाले या इलाज वाले जो बच्चे हैं उनमें ज़्यादा इंसिडेंस है।
ज़्यादा इंसिडेंस। दर्शकों, बहुत ध्यान दीजिए इस बात पर। कृत्रिम गर्भाधान, जैसा कि डॉक्टर साहब बतवा रही हैं, जो आईवीएफ तकनीक से होता है, वो पूरी तरह से सुरक्षित है। उसमें समस्याओं का होने की संभावना उतनी ही है जितनी सामान्य गर्भाधान में है, सामान्य प्रेगनेंसी में है। इसलिए कहीं किसी तरीके से घबराने की या परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इस चीज़ का ख्याल रखें और बेझिझक अपने आप को, भगवान न करे लेकिन यदि आप इस समस्या से जूझ रहे हैं तो संसार की बहुत ही खूबसूरत भावना, बच्चे के माता-पिता होने की इस भावना से अपने आप को दूर न रखें। डॉक्टर साहब आगे चलते हैं।
हाँ, इसमें मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगी कि जो भी ये ट्रीटमेंट है परख नली शिशु का या आईयूआई का, ये टोटली डे केयर है।
जी जी ज़रूर। जी। अच्छा।
ना तो भर्ती होना है इसमें, कुछ भी नहीं है, आना है जाना है।
जी। हाँ, ये आपने बहुत महत्वपूर्ण बात बताई।
हाँ, इसमें ना तो आपको कोई इसमें एडमिशन है, ना कोई कट है, ना कोई चीरा है, कि ये मन में बड़ी भ्रांति रहती है।
जी। हाँ जी जी।
क्योंकि टेस्ट ट्यूब बेबी में अभी आप जैसे आगे भी बात करेंगे, उसमें अंडे जो हम निकालते हैं बिना कट और चीरे के लगाते हैं, दो घंटे में पेशेंट घर चला जाता है, वर्किंग लेडी अपने ऑफिस जाके ज्वाइन कर लेती है।
हम्म। अच्छा, ये बहुत सामान्य प्रक्रिया जैसा है, इसमें कहीं कुछ कहीं कुछ भी परेशान होने वाली बात नहीं है।
बहुत सामान्य, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं।
जी डॉक्टर साहब, ये आपने बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बताई है। दर्शकों, आपने एक बार फिर सुन लिया, घंटे दो घंटे की बात रहती है और आप अपना सामान्य जो है दिनचर्या वापस उसी समय प्राप्त कर लेते हैं, इसलिए कहीं घबराएं नहीं। डॉक्टर साहब, मेरे ख्याल में इसमें महत्वपूर्ण ये है कि आप सही मार्गदर्शन प्राप्त करते हैं, आपके जो एक्सपर्ट हैं जो भी हैं वो ठीक होने चाहिए, ये एक महत्वपूर्ण चीज़ रहती है। डॉक्टर साहब, आपने बताया कि जो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है यानी कृत्रिम गर्भाधान होता है, उसके बाद क्या प्रक्रिया रहती है, किस तरीके से कार्रवाई चलती है?
उसमें जैसे अपन कृत्रिम करके या परखनली शिशु द्वारा, इसमें दोनों में फ़र्क मैं थोड़ा सा बता देती हूँ।
जी।
कृत्रिम गर्भाधान के अंदर तो हम लोग शुक्राणु ही डालते हैं जिस समय अंडे फूटने वाले होते हैं, और जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है वो पत्नी के अंदर ही बॉडी में ही होता है।
हम्म हम्म। जी। जी। जी।
मगर जो परखनली शिशु है उसके अंदर हम लोग सोनोग्राफी द्वारा अंडे बाहर निकाल लेते हैं और पति के शुक्राणु से मिला के जो भ्रूण बनता है एम्ब्रियो, वो हम डालते हैं बच्चेदानी में।
हम्म। हाँ। जी। अच्छा।
तो दोनों ही केसेस में पंद्रह दिन बाद ही ब्लड टेस्ट कर लेते हैं प्रेगनेंसी का, तो उससे हमें पता चल जाता है कि ये सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है।
हाँ। जी। जी। डॉक्टर साहब, एक बार गर्भ धारण करने के बाद आ, क्या और भी कहीं इसमें कोई प्रोसेसेस इन्वॉल्व रहती हैं या फिर ये सामान्य गर्भाधान की तरह चलता है?
ये सामान्य ही रहता है, जैसे कि नॉर्मल प्रेगनेंसी होती है, पर थोड़ा सा इसमें हार्मोनल सपोर्ट हमें शुरू के तीन महीने में देना पड़ता है, क्योंकि कोई कारण की वजह से हमें ये प्रोसीजर करना पड़ा, तो इसलिए आगे इनके एबॉर्शन का रिस्क ना के बराबर हो, तो उस हिसाब से हम थोड़ा सा हार्मोनल सपोर्ट देते हैं थ्री मंथ्स।
जी। जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म। जी।
उसके बाद तो नॉर्मल जैसे अपन आयरन कैल्शियम डाइट देते हैं वो ही उनको देना है।
जी। जी। जी।
अब इसमें जो सबसे बड़ी भ्रांति है वो ये है कि हमने टेस्ट ट्यूब बेबी कराया या कृत्रिम गर्भधान कराया तो अब हम बेड रेस्ट करें क्या?
जी। अच्छा।
इसमें बेड रेस्ट का कोई रोल नहीं है।
जी।
ये सब क्या होता है कि जब जैसे ही वो प्रेग्नेंट होती है, बड़ी मुश्किल से ये खुशी मिलती है, तो घर वाले स्वतः ही कहने लग जाते हैं कि तुम तो आराम करो, सब कर लेंगे।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ आराम।
तो इस तरह से ये भ्रांति फैल जाती है।
जी।
अदरवाइज जो वर्किंग लेडीज़ हैं वो वर्क पे जा सकती हैं, कोई इसमें परेशानी नहीं।
जी। जी। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है दर्शकों, ध्यान रखें कि सामान्य गर्भधारण जैसी प्रक्रिया जैसा है, इसके बाद और इसके पहले वही जीवन चलता है जो सामान्य गर्भधारण की अवस्था में चलता है। और डॉक्टर साहब ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताई, सामाजिक कारणों से हम अपने आप को रेस्ट्रिक्ट करने का यानी रोकने का प्रयास करते हैं कि चूंकि मुश्किल से गर्भधारण हुआ है तो इस वजह से हम ये सावधानियां बरतते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत ही आपसे जानकारी बहुत ही लाभदायक मिल रही है, बड़े हमारे दर्शक मित्र लाभान्वित हो रहे होंगे। ये बताएं कि इस प्रकार से गर्भधारण करने के बाद या दौरान या बच्चा होने के बाद कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं?
नहीं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते क्योंकि इसमें जो भी हम लोग हार्मोन्स यूज़ करते हैं वो बॉडी में ऑलरेडी होते हैं हर औरत के।
जी। जी। अच्छा अच्छा अच्छा।
जैसे ईस्ट्रोजन है, प्रोजेस्ट्रॉन है, एचसीजी हार्मोन्स है, ये नेचुरल हार्मोन्स हैं जो ऑलरेडी हर स्त्री के शरीर में होते हैं।
जी। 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 जी।
और ये हम लोग सपोर्ट के लिए जो देते हैं बच्चे की ग्रोथ के लिए, वो जैसे मैंने पहले भी बोला सिर्फ शुरू के तीन महीने में, तो इसलिए एज सच कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते।
जी।
हाँ, ये ज़रूर है बहुत ज़्यादा रेस्ट करने से मोटापा बढ़ सकता है, तो इस दौरान हम लोग बोलते हैं उनको आप नॉर्मल वॉक करिए, योगा करिए, अपनी बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाइए।
हाँ तो ये जी। जी। हम्म।
दूसरी भ्रांति है कि सिजेरियन ही होएगा, ऑपरेशन से ही बच्चा होगा, ये भी भ्रांति है।
जी जी।
नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है इसके अंदर, कोई दिक्कत नहीं है।
जी। जी।
जैसे कि किसी का बीपी बहुत हाई है या शुगर्स अनकंट्रोल्ड है या कोई मेडिकल फैक्टर है जिसकी वजह से ऑपरेशन करना पड़ रहा है, तो वो कारण बन सकता है।
हम्म। जी।
अदरवाइज तो ऐसा कुछ रूल नहीं है कि अगर टेस्ट ट्यूब बेबी या आईयूआई से हुआ है तो अपन सिजेरियन ही करें।
कर जी।
डॉक्टर साहब, हम कार्यक्रम के अंत की ओर बढ़ रहे हैं और एक अंतिम प्रश्न के रूप में आपने दो तीन बार जीवन शैली पे, लाइफस्टाइल पे कमेंट किया। आपने कहा कि ये समस्या जो है बहुत उग्र हो गई है, परसेंटेज बढ़ गया है चूंकि जीवन शैली है। तो मैं ये चाहता हूं कि दर्शकों को आप किस प्रकार की जीवन शैली अपनाई जाए वो बताएं, जिसके साथ हम कार्यक्रम का अंत करें।
देखिए, सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी जहाँ तक संभव हो सके अपना बायोलॉजिकल क्लॉक मेंटेन करें जो कुदरत ने बनाया है, जहाँ तक हो सके।
जी।
ठीक है, अपने कैरियर के लिए कई बार अपने को डिविएट होना पड़ता है, बट स्टिल जहाँ तक हो सके अपने को एक तो ये मेंटेन करना चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
दूसरा, खान पान के अंदर फास्ट फूड अवॉइड करना चाहिए।
ठीक है।
ठीक है, हफ्ते में एक बार, पंद्रह दिन में एक बार ले लिया, बट मील्स रेगुलर होने चाहिए जिसके अंदर अपने को हाई प्रोटीन, मिनिमम कार्बोहाइड्रेट और फैट्स।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
तीसरा, एक्टिविटी होनी चाहिए, चाहे आप मोटे हो या पतले हो, अपने को एक्टिविटी थर्टी टू फोर्टी मिनट्स रखनी है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो।
जी। हम्म हम्म।
ये इस तरह की जो है, और प्लस ये जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ हैं लाइक स्मोकिंग एंड ऑल, इनसे थोड़ा सा परहेज ही रखें तो सही रहेगा।
हाँ। परहेज जी।
एक पानी की मात्रा ज़्यादा रखनी है, लिक्विड इंटेक अच्छा रखना चाहिए।
जी। जी।
और एक नाश्ता सबसे इम्पॉर्टेंट मील है, जो कि हिंदुस्तान में और राजस्थान में तो मैंने ऑब्जर्व किया लेडीज़ करती ही नहीं है।
हाँ। जी।
वो तो सुबह पाँच बजे उठते ही अपने चाय पी के ग्यारह बारह बजे लंच और ब्रेकफास्ट एक साथ करते हैं।
हाँ। हाँ। जी।
तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो शुरू से ही अगर अपन अपनी जीवन शैली में डालें तो वो बहुत ज़रूरी है।
जी। जी। दर्शकों, ये था हमारा आज का कार्यक्रम MUDDE KI BAAT। आपने निसंतानता के कारण समझे और उसका समाधान समझा। डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आई, आपने अपना अनुभव बांटा, इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां दी, इसके लिए सभी दर्शकों की ओर से, दूरदर्शन की ओर से हम आपका आभार व्यक्त करते हैं। धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।